हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Study Nonstop YouTube channel पर। तो दोस्तों, आज के Practice Set में 30 बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम लोग डिस्कस करेंगे और जितने भी क्वेश्चंस मैंने लिए हैं सभी क्वेश्चंस कई बार एग्जाम से पूछे जा चुके हैं। सभी क्वेश्चंस बेहद महत्वपूर्ण है, तो वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा और वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन है, अल बरूनी किसके शासनकाल में इतिहासकार था? तो दोस्तों अल बरूनी की बात करते हैं, ये जो है किसके शासनकाल में इतिहासकार था? बलबन या महमूद गजनवी या अकबर या मोहम्मद बिन तुगलक? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा महमूद गजनवी। अल बरूनी महमूद गजनवी के शासनकाल में इतिहासकार था। अगर हम बात करेंगे महमूद गजनवी की, तो ये जो है भारत किस दर्रे से आया था, किस दर्रे से होकर के भारत आया था? तो ये खैबर दर्रे से होकर के भारत आया था, तो इसको याद रखेंगे। ये क्वेश्चन पूछा जाता है, खैबर दर्रे से आया था महमूद गजनवी और भारत पे आक्रमण इसने कब किया था? तो इसने जो है 1001 से लेकर के 1027 ईस्वी के बीच में इसने 17 बार जो है आक्रमण किया है भारत पर। और इसका जो सोलहवां आक्रमण था इसको आप याद रखेंगे, सोलहवां जो आक्रमण था वो था सोमनाथ मंदिर पर। सोमनाथ पर मंदिर पर इसका कौन सा आक्रमण था? तो सोलहवां आक्रमण इसका सोमनाथ मंदिर पर था। सोमनाथ मंदिर को इसने लूटा था। और अगर हम बात करते हैं महमूद गजनवी के समय की, तो इसके समय में और जो इतिहासकार थे जैसे कि उतबी, उतबी का नाम आता है, ये भी इसके समय का इतिहासकार था। और अगर हम बात करते हैं इसकी किताब की, इसने कौन सी किताब लिखी थी, तो किताब, किताब उल यामनी, किताब उल यामनी जो है ये किसकी किताब है? तो ये किताब उल यामनी किताब है उतबी की। और अल बरूनी की बात करते हैं तो इसने कौन सी किताब लिखी थी? तो इसने जो बुक लिखी थी उसका नाम है तहकीक हिंद। तहकीक हिंद बुक इसने लिखी थी, तहकीक ए हिंद, जिसको जो है किताब उल हिंद के नाम से भी जानते हैं। किताब उल हिंद या तहकीक हिंद, ये जो है इसकी किताब है। तो दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर क्या हो गया? महमूद गजनवी, बी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है, टीपू सुल्तान की मृत्यु 1799 ईस्वी में कहाँ हुई? तो टीपू सुल्तान की मृत्यु हो जाती है 1799 ईस्वी में और चौथे आंग्ल मैसूर युद्ध के बाद। तो चौथे आंग्ल मैसूर युद्ध के दौरान इसकी मृत्यु होती है। कहाँ पे होती है? मैसूर या कुर्ग या श्रीरंगपट्टनम या वांडी वॉश। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा श्रीरंगपट्टनम। टीपू सुल्तान की मृत्यु 1799 में श्रीरंगपट्टनम में हुई थी और चौथे आंग्ल मैसूर युद्ध के दौरान। और यहीं पे इसका मकबरा भी कहाँ पे है? मकबरा भी टीपू सुल्तान का यहीं पे हो जाता है। मकबरा श्रीरंगपट्टनम में टीपू सुल्तान का हो जाएगा। और अगर हम बात करते हैं आंग्ल मैसूर युद्धों की, तो जो पहला आंग्ल मैसूर हो, युद्ध हुआ था ये कब हुआ था? तो ये हुआ था दोस्तों सत्रह सौ सड़सठ से लेकर के सत्रह सौ उनहत्तर के बीच में अंग्रेज़ों और हैदर अली के बीच में। इसमें हैदर अली था, हैदर अली की इसमें जीत हो जाती है, अंग्रेज़ क्या होते हैं, हार जाते हैं। और ये जो है युद्ध किस संधि से समाप्त हुआ था? तो मद्रास की संधि याद रखेंगे। पहला जो आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था वो मद्रास की संधि से समाप्त हुआ था। फिर जो है दूसरा आंग्ल मैसूर युद्ध की बात करेंगे तो ये जो है कब हुआ था? तो ये 1780 से लेकर के सत्रह सौ चौरासी के बीच में हुआ। इसमें हैदर अली की मृत्यु हो जाती है, हैदर अली की मृत्यु हो जाती है इसमें। और फिर जो है तीसरा आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ कब? तो ये होता है 1790 से सत्रह सौ बानवे के दौरान। इसमें जो है टीपू सुल्तान इसका पुत्र आ जाता है और ये जो है इसमें अंग्रेज लोग जीत जाते हैं। और इसमें कौन सी संधि होती है? तो इसमें श्रीरंगपट्टनम की संधि होती है। कौन सी? श्रीरंगपट्टनम की संधि होती है इस युद्ध में। और उसके बाद जो है चौथा आंग्ल मैसूर युद्ध होता है कब से कब तक? तो चौथा आंग्ल मैसूर युद्ध होता है सत्रह सौ निन्यानवे में। सत्रह सौ निन्यानवे में चौथा आंग्ल मैसूर युद्ध होता है जिसमें टीपू सुल्तान मारा जाता है। टीपू सुल्तान इसमें मारा जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? टीपू सुल्तान की मृत्यु कहाँ पे होती है? श्रीरंगपट्टनम में। और मकबरा भी इसका कहाँ पे है? श्रीरंगपट्टनम में। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है, भारत में दास प्रथा कब अवैध घोषित किया गया? दास प्रथा को कब अवैध घोषित किया गया भारत में? अठारह सौ तैंतालीस, अठारह सौ तिरपन, अठारह सौ तिरसठ या अठारह सौ तिहत्तर। तो दोस्तों दास प्रथा की बात करते हैं, इसको समाप्त किया गया था अठारह सौ तैंतालीस में। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा अठारह सौ तैंतालीस। किसने समाप्त किया था? तो दोस्तों इसको समाप्त किया था एलन ब्रो ने। एलन ब्रो ने समाप्त किया था। और इसका जो है समय कब से कब तक था? तो 1842 से लेकर के 1843 तक ये जो है गवर्नर था और इसने जो है समाप्त किया था दास प्रथा। और इसी तरह जो है सती प्रथा को किसने समाप्त किया था? तो सती प्रथा को जो है समाप्त किया था विलियम बेंटिक ने। विलियम बेंटिक ने जो है सती प्रथा को समाप्त किया था। और कब समाप्त किया था? तो इन्होंने जो है अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा को समाप्त किया था राजा राम मोहन के प्रयासों द्वारा। और इसके अलावा विलियम बेंटिक ने इसके अलावा क्या समाप्त किया था? तो इसके अलावा इसने जो है ठगी प्रथा का भी अंत किया था। ठगी प्रथा का भी अंत इसने किया था। किसने? विलियम बेंटिक ने। और कब किया था? तो 1830 में जो है इसने ठगी प्रथा का अंत किया था। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन किसने तैयार किया था? तो दोस्तों राष्ट्रीय ध्वज की बात करते हैं, इसका डिजाइन जो है किसने तैयार किया था? एनी बेसेंट या सरोजिनी नायडू या विजय लक्ष्मी पंडित या मैडम बीकाजी कामा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा मैडम बीकाजी कामा। इन्होंने जो है राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन तैयार किया था। इन्होंने जो है पहली बार राष्ट्रीय ध्वज कब फहराया था? तो 22 अगस्त 1907 को, 22 अगस्त 1907 को इन्होंने पहली बार जर्मनी के स्टुटगार्ट शहर में, जर्मनी के स्टुटगार्ट शहर में इन्होंने पहली बार जो है राष्ट्रीय ध्वज फहराया था।
हालांकि ये जो है राष्ट्रीय ध्वज वर्तमान स्वरूप नहीं है। वर्तमान स्वरूप के बारे में पूछा जाए, वर्तमान स्वरूप जो राष्ट्रीय ध्वज का है इसका डिजाइन किसने तैयार किया था? तो वर्तमान स्वरूप का डिजाइन तैयार किया गया था पिंगली वेंकैया के द्वारा। पिंगली वेंकैया के द्वारा जो है वर्तमान स्वरूप राष्ट्रीय ध्वज का तैयार किया गया था। और दोस्तों पूछा जाए कि राष्ट्रीय ध्वज को संविधान सभा के द्वारा कब अंगीकार किया गया, तो याद रखेंगे 22 जुलाई 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को जो है राष्ट्रीय ध्वज यानी तिरंगा जो है अंगीकार किया गया था संविधान सभा के द्वारा। और इसके अलावा अगर हम बात करते हैं एनी बेसेंट की, एनी बेसेंट ये जो है कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष थी। सरोजनी नायडू ये कांग्रेस की पहली भारतीय महिला अध्यक्ष थी। और विजय लक्ष्मी पंडित की बात करेंगे तो विजय लक्ष्मी पंडित ये जो है संयुक्त राष्ट्र संघ यानी कि यूएनओ की पहली महिला भारतीय राजदूत बनी थी। फिलहाल यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? मैडम भीकाजी कामा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है, 1878 का वर्नाक्युलर प्रेस एक्ट किसने रद्द किया? तो वर्नाकुलर प्रेस एक्ट की बात करते हैं तो ये जो है किसने पारित किया था? तो इसको जो है 1878 में पारित किया गया था। किसके द्वारा? लिटन के द्वारा। लिटन ने इसको पारित किया था। कब पारित किया था? तो 1878 में। और लिटन की बात करते हैं तो लिटन का जो कार्यकाल था 1876 से लेकर के 1880 तक था। और इसके बाद वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को किसने रद्द किया? तो रद्द किया था रिपन ने। यहाँ पे ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा रिपन। रिपन ने कब रद्द किया था? तो इसने जो है अट्ठारह में, अट्ठारह में इसने वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को रद्द कर दिया था। और रिपन का अगर हम कार्यकाल की बात करते हैं तो इसका जो कार्यकाल था 1880 से अट्ठारह तक था। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है, तृतीय बौद्ध संगीति कहाँ आयोजित हुई? तो अगर हम बात करते हैं तृतीय बौद्ध संगीति की कहाँ आयोजित हुई थी, वत्स या पाटलिपुत्र या कौशाम्बी या कश्मीर। तो इसके लिए आप शॉर्ट ट्रिक याद रखेंगे आर वी पी के। तो पहली जो बौद्ध संगीति है वो कहाँ पे आयोजित की गई थी? तो पहली बौद्ध संगीति आयोजित की गई थी राजगृह में। और वी से हो जाएगा वैशाली। वैशाली में जो है दूसरी बौद्ध संगीति आयोजित हुई थी। और तीसरी बौद्ध संगीति की बात करते हैं तो ये जो है पाटलिपुत्र में, पाटलिपुत्र में ये जो है तीसरी आयोजित की गई थी। और चौथी जो है कहाँ पे हुई थी? कुंडलवन कश्मीर में। कुंडलवन कश्मीर में चौथी बौद्ध संगीति आयोजित हुई थी। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी पाटलिपुत्र में। और पहली बौद्ध संगीति किसके शासनकाल में हुई थी? तो यहाँ पे शासक कौन था? तो अजातशत्रु। पहली में जो है अजातशत्रु था। इसको भी आप ट्रिक से याद रख सकते हैं, ए के ए के ए के ए के। पहली में अजातशत्रु, दूसरे में कालाशोक, दूसरे में कालाशोक और तीसरे में अशोक के काल में, और चौथी बौद्ध संगीति हुई थी कनिष्क के काल में। और पूछा जाता है अध्यक्ष, पहली बौद्ध संगीति के अध्यक्ष कौन थे? तो पहली बौद्ध संगीति के अध्यक्ष थे महाकश्यप। पहली बौद्ध संगीति के अध्यक्ष कौन थे? महाकश्यप पहली बौद्ध संगीति के अध्यक्ष थे। और दूसरी बौद्ध संगीत के अध्यक्ष थे सबाकामी। सबाकामी हो जाते हैं दूसरी बौद्ध संगीति के अध्यक्ष। और तीसरी बौद्ध संगीति के अध्यक्ष थे मोगलीपुत्र तिस्स। मोगलीपुत्र तिस्स जो है ये तीसरी बौद्ध संगीति के अध्यक्ष हो जाते हैं। और अगर हम चौथी बौद्ध संगीति की बात करते हैं तो इसके अध्यक्ष थे वसुमित्र। वसुमित्र जो है चौथी बौद्ध संगीति के अध्यक्ष थे। और चौथी बौद्ध संगीति में उपाध्यक्ष भी थे। उपाध्यक्ष कौन थे? तो उपाध्यक्ष हो जाते हैं अश्वघोष। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान सभा के प्रथम दिन के अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो अगर हम बात करते हैं संविधान सभा की, तो संविधान सभा का जो गठन हुआ था ये किस योजना के आधार पर हुआ था? तो कैबिनेट मिशन योजना के आधार पर। कैबिनेट मिशन जो कि 1946 में आया था, तो इसके आधार पर संविधान सभा का गठन हुआ था। और इसकी जो पहली बैठक थी, जो इसकी पहली बैठक थी वो कब हुई थी? तो पहली बैठक हुई थी 9 दिसंबर 1946 को इसकी प्रथम बैठक हुई थी। और इसके जो अध्यक्ष बनाए गए थे, अस्थायी अध्यक्ष थे, वो कौन थे? तो अस्थायी अध्यक्ष थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। ये अस्थायी अध्यक्ष बनाए गए थे। फिर अगली जो बैठक हुई थी वो हुई थी 11 दिसंबर 1946 को। और इसके बाद जो है अस्थायी अध्यक्ष बनाए गए थे। अस्थायी अध्यक्ष कौन बनाए गए थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो है अस्थायी अध्यक्ष बनाए गए। और दोस्तों संविधान सभा के द्वारा संविधान कब अंगीकार किया गया था? तो संविधान को जो है अंगीकार किया गया था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान को अंगीकार किया गया था, लेकिन पूरी तरह से लागू नहीं किया गया था। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को केवल चार प्रावधान लागू किए गए थे और इस दिन संविधान सभा के दो सौ चौरासी सदस्यों ने संविधान पर हस्ताक्षर किया था। फिर जो है 26 जनवरी 1950 को संविधान पूरी तरह से लागू किया गया। तो दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? संविधान सभा के प्रथम दिन के अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा ने प्रथम दिन के अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद में सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाए जाने का प्रावधान है? तो अगर हम बात करते हैं सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश की, तो इनको हटाए जाने का जो प्रावधान है वो है अनुच्छेद 124 के चार में। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अनुच्छेद 124 में ही न्यायाधीश के पद का प्रावधान है और बाकी प्रावधान है अलग अलग भागों में। तो जो हटाए जाने का प्रावधान है वो 124 के चार में है। ठीक है, तो यहाँ पे सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे दिया गया है अनुच्छेद इकसठ, तो अनुच्छेद इकसठ ये राष्ट्रपति पर महाभियोग से संबंधित है। अनुच्छेद इकसठ जो है राष्ट्रपति पर महाभियोग से संबंधित है। और इसके अलावा अनुच्छेद 143 दिया गया है तो ये किससे संबंधित है? तो अनुच्छेद 143 ये जो है राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय से सलाह ले सकता है, उससे संबंधित है। और अनुच्छेद 123 ये जो है किससे संबंधित है? तो ये राष्ट्रपति 123 के तहत अध्यादेश जारी कर सकता है। राष्ट्रपति 123 अनुच्छेद के तहत क्या जारी कर सकता है? अध्यादेश जारी कर सकता है। तो दोस्तों यहाँ पे फिलहाल राइट आंसर क्या हो जाएगा? अनुच्छेद 124 का चार, ये सर्वोच्च न्यायालय को न्यायाधीश को हटाने के लिए जो है इसमें प्रावधान दिया गया है। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है, उपराष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के नामांकन को निर्वाचक मंडल के कम से कम कितने सदस्यों द्वारा प्रस्तावित करना आवश्यक है? तो दोस्तों उपराष्ट्रपति पद की बात करते हैं तो उपराष्ट्रपति का जो पद है ये किस अनुच्छेद में दिया गया है? तो याद रखेंगे अनुच्छेद तिरसठ में जो है उपराष्ट्रपति का पद दिया गया है। और अनुच्छेद चौंसठ भी आप याद रखेंगे, अनुच्छेद चौंसठ में कहा गया है कि उपराष्ट्रपति जो होता है ये राज्यसभा का पदेन सभापति होता है। राज्यसभा का पदा पदेन सभापति कौन होता है? तो उपराष्ट्रपति होता है। ये अनुच्छेद चौंसठ में बताया गया है। और दोस्तों उपराष्ट्रपति हो या राष्ट्रपति, इनको जब चुनाव लड़ना होता है तो अनुमोदक और प्रस्तावक की आवश्यकता होती है। अगर हम बात करते हैं उपराष्ट्रपति की, तो उपराष्ट्रपति के लिए कम से कम 20 अनुमोदक होने चाहिए और 20 जो है प्रस्तावक होने चाहिए। और राष्ट्रपति की बात करेंगे तो राष्ट्रपति के लिए जो है कम से कम 50 अनुमोदक होने चाहिए और 50 जो है प्रस्तावक होने चाहिए। तो यहाँ पे उपराष्ट्रपति का पूछा गया है तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, 20 प्रस्तावक होने चाहिए। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है, भारत का महान्यायवादी कब तक पद धारण करता है? तो महान्यायवादी यानी अटॉर्नी जनरल की बात करते हैं तो ये भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी होता है। और ये इसका अनुच्छेद कौन सा है? तो अनुच्छेद छिहत्तर में जो है महान्यायवादी यानी अटॉर्नी जनरल की बात कही गई है, किसमें? अनुच्छेद छिहत्तर में। और दोस्तों इसकी नियुक्ति कौन करता है? तो इसकी नियुक्ति करता है राष्ट्रपति। नियुक्ति इसकी राष्ट्रपति करता है। और इसकी योग्यता क्या होनी चाहिए? तो जो महान्यायवादी है इसकी योग्यता सुप्रीम कोर्ट का न्यायाधीश बनने की जो योग्यता रखता है वो जो है महान्यायवादी बन सकता है। और इसका जो पद होता है ये राष्ट्रपति जब तक चाहे तब तक ये पद पर अपने बना रह सकता है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत ये अपने पद पर बना रह सकता है। तो सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय कहाँ स्थित है? तो दोस्तों मध्य प्रदेश का जो हाई कोर्ट है ये कहाँ पे है? भोपाल, इंदौर या ग्वालियर या जबलपुर? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा जबलपुर। और मध्य प्रदेश की राजधानी आपको पता है भोपाल है। तो कुछ ऐसे राज्य हैं जिनका जो हाई कोर्ट है वो राजधानी में ना होकर के अलग है, तो उससे जो है क्वेश्चन अक्सर पूछ लिए जाते हैं। तो यहाँ पे जो राज्य है उनके बारे में बात करूँगा। तो यहाँ पे मध्य प्रदेश के अलावा आप याद रखेंगे छत्तीसगढ़। तो छत्तीसगढ़ की राजधानी तो रायपुर है, लेकिन इसका जो हाई कोर्ट है वो है बिलासपुर में।
इसका हाई कोर्ट कहाँ हो जाएगा? बिलासपुर में। और इसके अलावा गुजरात का गुजरात का हो जाएगा कहाँ पे? गुजरात का हो जाता है अहमदाबाद में। राजधानी इसकी गांधीनगर होती है, लेकिन यहाँ पे हाई कोर्ट इसका अहमदाबाद में होगा। और इसके अलावा जो है केरल केरल की राजधानी आपको पता है तिरुवनंतपुरम है। और इसका जो हाई कोर्ट है वो कहाँ पे है? इसका हाई कोर्ट है कोच्चि में। और उड़ीसा की बात करते हैं तो उड़ीसा की राजधानी आपको पता है भुवनेश्वर। और इसका जो हाई कोर्ट है वो कहाँ पे है? इसका हाई कोर्ट हो जाता है कटक में। राजस्थान का तो राजस्थान की राजधानी जयपुर, लेकिन इसका हाई कोर्ट होता है जोधपुर में। और इसके अलावा उत्तराखंड उत्तराखंड की राजधानी क्या है? देहरादून। और इसका हाई कोर्ट कहाँ पे है? इसका हाई कोर्ट है नैनीताल में। तो ये जो स्टेट्स हैं, इनके हाई कोर्ट अपनी राजधानी में ना होकर के अलग हैं, तो इनको आप याद रखेंगे। इसके अलावा कुछ हाई कोर्ट हैं जो है कॉमन है, जैसे कई राज्यों के हाई कोर्ट और जो केंद्र शासित प्रदेश हैं उनके जो है कॉमन है, तो वो मैं किसी और वीडियो में बता दूंगा। तो यहाँ पे फिलहाल मध्य प्रदेश का आपको मैंने बताया जबलपुर, यहाँ पे डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, विधानसभा अध्यक्ष अपना त्याग पत्र किसको देता है? तो विधानसभा अध्यक्ष ये अपना त्याग पत्र किसको देता है? तो विधानसभा अध्यक्ष अपना त्याग पत्र देता है विधानसभा उपाध्यक्ष को। यहाँ पे डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। जिस तरह से लोकसभा अध्यक्ष जो होता है वो अपना त्याग पत्र किसको देता है? तो लोकसभा उपाध्यक्ष को देता है। उसी तरह विधानसभा अध्यक्ष भी अपना त्याग पत्र किसको देगा? विधानसभा उपाध्यक्ष को। और विधानसभा उपाध्यक्ष किसको देगा? तो ये विधानसभा अध्यक्ष को देगा। अगर हम बात करते हैं विधानसभा की, तो विधानसभा का गठन किस अनुच्छेद के तहत होता है? तो विधानसभा का जो गठन है ये अनुच्छेद 170 के तहत होता है विधानसभा का गठन। और विधान परिषद की बात करेंगे तो विधान परिषद का गठन किस अनुच्छेद के तहत होता है? विधान परिषद का गठन होता है अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर के तहत। और दोस्तों विधान परिषद भारत के किन राज्यों में है? तो छः ऐसे राज्य हैं जहाँ पे विधान परिषद है। तो वो कौन-कौन से राज्य हैं? तो याद रखेंगे यूपी में है, यूपी बिहार, ये आप बगल बगल हैं तो इनको आप याद रख सकते हैं, यूपी बिहार हो गया। फिर जो है दो राज्य हो जाएंगे आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश हो जाएगा और इसके अलावा तेलंगाना। तो ये जो है बगल बगल राज्य हैं, तो यहाँ पे जो है विधान परिषद है। और इसके अलावा कर्नाटक और महाराष्ट्र, कर्नाटक और महाराष्ट्र, तो ये भी जो है पड़ोसी हैं आपस में, तो यहाँ पर भी क्या हो जाता है, विधान परिषद यहाँ पे भी है। तो दोस्तों यहाँ पे डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो गया। फिर जो है अगला क्वेश्चन लेते हैं।
भारतीय रुपए का सर्वप्रथम किस वर्ष अवमूल्यन किया गया था? तो अवमूल्यन यानी कि डीवैल्यूएशन, इसमें रुपए की कीमत को जो है कम कर दिया जाता है जानबूझ करके। तो आरबीआई जो है भारतीय रुपए की कीमत को जानबूझ करके कम क्यों करती है? ताकि निर्यात को बढ़ावा मिले। और अगर हम बात करते हैं उन्नीस सौ सैंतालीस में जब भारत आज़ाद हुआ था तो उन्नीस सौ सैंतालीस में एक डॉलर की जो कीमत हुआ करती थी वो एक रुपए के बराबर हुआ करती थी। लेकिन अभी आप देखते हैं तो एक डॉलर लगभग जो है seventy six point six three इतने रुपए के बराबर है। तो रुपए की कीमत जो है लगातार गिरती जा रही है। तो फिलहाल जो है जानबूझ करके अवमूल्यन कब कब किया गया है? तो तीन बार जो है रुपए का अवमूल्यन किया गया है। पहली बार कब किया गया था? तो 20 सितंबर उन्नीस सौ उनचास में किया गया था। और दूसरी बार किया गया था 6 जून उन्नीस सौ छियासठ में। और तीसरी बार किया गया था 1 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे में। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? उन्नीस सौ उनचास में पहली बार किया गया था, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है, भारत में उर्वरक उद्योग का प्रारंभ निम्न में से किस स्थान पर स्थापित किए गए सुपर फॉस्फेट कारखाने से माना जाता है? तो अगर हम बात करते हैं भारत में उर्वरक उद्योग की, तो इसका जो है सबसे पहले सुपर फॉस्फेट कारखाना स्थापित किया गया था कहाँ पे? रानीपेट में। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी रानीपेट, जो कि तमिलनाडु में है। और यहाँ पे जो है 1906 में पहली बार उर्वरक उद्योग स्थापित किया गया था। तो दोस्तों यहाँ पे बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, भारत में हरित क्रांति की शुरुआत कब हुई? तो हरित क्रांति यानी ग्रीन रेवोल्यूशन, इसकी भारत में शुरुआत कब हुई थी? तो हरित क्रांति ये जो है खाद्यान्न उत्पादन में वृद्धि के लिए जो है था, और इसकी भारत में शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ छियासठ से सड़सठ के बीच में। सी ऑप्शन यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत में हरित क्रांति के जनक कौन थे? तो M S Swaminathan. M S Swaminathan ये जो है भारत में हरित क्रांति के जनक के रूप में जाने जाते हैं। अगर विश्व की बात करें, विश्व में हरित क्रांति के जनक, तो विश्व में हरित क्रांति के जनक थे नॉर्मन बोरलॉग। नॉर्मन बोरलॉग जो है ये विश्व में हरित क्रांति के जनक माने जाते हैं। और हरित क्रांति को हरित क्रांति नाम किसने दिया था? तो नाम दिया था विलियम गार्ड ने। विलियम गॉड ने इसको हरित क्रांति का नाम दिया था। और दोस्तों हरित क्रांति में जो है लाभ किन फसलों को हुआ था? तो सबसे अधिक लाभ हुआ था गेहूं और चावल को, खासतौर से गेहूं को जो है सबसे अधिक लाभ हुआ था। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है, विश्व में सबसे लंबी पर्वत श्रेणी कौन सी है? तो सबसे लंबी पर्वत श्रेणी आल्प्स, रॉकीज या एंडीज या हिमालय। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? एंडीज पर्वत श्रेणी ये जो है विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रेणी है। और ये कहाँ पे है? तो ये है साउथ अमेरिका में, दक्षिण अमेरिका में ये पर्वत श्रेणी है, सबसे लंबी पर्वत श्रेणी है। और अगर हम इसकी सबसे ऊंची चोटी की बात करते हैं तो इसकी सबसे ऊंची चोटी है माउंट एकांकागुआ।
माउंट एकांकागुआ जो है इसकी सबसे ऊंची चोटी हो जाती है और ये दक्षिण अमेरिका की भी सबसे ऊंची चोटी है। यहाँ पे रॉकीज दिया गया है, तो रॉकीज जो है ये उत्तर अमेरिका में है, उत्तर अमेरिका की माउंटेन रेंज है ये। और इसकी अगर हम सबसे ऊंची चोटी की बात करते हैं रॉकीज पर्वत की, तो रॉकीज पर्वत की सबसे ऊंची चोटी है माउंट एल्बर्ट। माउंट एल्बर्ट जो है ये रॉकीज पर्वत की सबसे ऊंची चोटी है। लेकिन अगर उत्तर अमेरिका की सबसे ऊंची चोटी की बात की जाए तो उत्तर अमेरिका की सबसे ऊंची चोटी होती है माउंट मैकिनले। माउंट मैकिनले जो है उत्तर अमेरिका की सबसे ऊंची चोटी हो जाएगी। और अगर आल्प्स की बात करते हैं तो आल्प्स पर्वत श्रेणी कहाँ पे है? ये यूरोप में है। और यूरोप की सर्वे सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो माउंट एल्ब्रुस। माउंट एल्ब्रुस जो है ये यूरोप की सबसे ऊंची चोटी है। हिमालय की बात करते हैं तो ये आपका एशिया में है और इसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो ये तो आपको पता ही है कि माउंट एवरेस्ट जो है हिमालय पर्वत श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी है। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है, विश्व की सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित झील कौन सी है? तो विश्व की सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित झील है टिटिकाका। टिटिकाका झील जो है विश्व की सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित झील है। ये कहाँ पर है? तो ये है पेरू, पेरू और बोलीविया की सीमा पर है। पेरू और बोलीविया की सीमा पर है टिटिकाका झील। और अगर हम बात करते हैं विश्व की सबसे बड़ी झील की, तो सबसे बड़ी झील विश्व की कौन सी है? तो कैस्पियन सागर ये जो है विश्व की सबसे बड़ी झील हो जाती है। कहाँ पे है? तो ये रूस और ईरान के बीच में है। और विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी हो जाती है? तो मीठे पानी की सबसे बड़ी झील है सुपीरियर झील। सुपीरियर झील ये जो है मीठे पानी की सबसे बड़ी झील है और ये कहाँ पे है? तो ये यूएसए में है। और खारे पानी की सबसे बड़ी झील तो ये कैस्पियन सागर ही जो है खारे पानी की सबसे बड़ी झील और विश्व की सबसे बड़ी झील हो जाती है। सबसे गहरी झील अगर पूछा जाए तो सबसे गहरी झील कौन सी है? बैकाल झील। बैकाल झील जो कि कहाँ पे है? रूस में है। ये सबसे गहरी झील हो जाती है। और सर्वाधिक लवणीय झील, सबसे ज़्यादा लवणीय झील कौन सी हो जाती है? तो सर्वाधिक लवणीय झील हो जाती है वॉन झील। वॉन झील जो है ये सर्वाधिक लवणीय झील हो जाती है। और ये कहाँ पे है? तो ये है तुर्की में। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सबसे कम गहरा महासागर है? तो सबसे कम गहरा महासागर इसमें से बताना है, प्रशांत महासागर है या अटलांटिक महासागर या आर्कटिक महासागर या हिंद महासागर। तो सबसे कम गहरा महासागर है आर्कटिक महासागर और ये जो है सबसे छोटा भी महासागर है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, आर्कटिक महासागर ये सबसे कम गहरा महासागर है।
अगर हम बात करते हैं सबसे बड़ा महासागर कौन सा है, तो प्रशांत महासागर ये जो है सबसे बड़ा महासागर है। और प्रशांत महासागर के बाद जो है सबसे बड़ा महासागर कौन सा है, तो प्रशांत के बाद जो है अटलांटिक महासागर सबसे बड़ा महासागर है, ये पहले नंबर पे हो जाएगा। अटलांटिक जो है दूसरे नंबर पे हो जाएगा और तीसरे नंबर पे हो जाएगा आपका हिंद महासागर। और चौथे नंबर पे कौन सा हो जाएगा, तो अंटार्कटिक महासागर जो है चौथे नंबर पर हो जाता है अंटार्कटिक महासागर, जिसको दक्षिणी ध्रुवीय महासागर भी कहते हैं। और इसके अलावा पाँचवें नंबर पे सबसे छोटा हो जाता है आर्कटिक महासागर, ये जो है ये पाँचवें नंबर पे हो जाएगा। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन लेते हैं आप। निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय राज्य कर्क रेखा के उत्तर में स्थित है? तो कर्क रेखा की बात करते हैं तो कर्क रेखा भारत के किन राज्यों से होकर के गुजरती है? तो भारत के आठ राज्यों से होकर के कर्क रेखा गुजरती है। और किन किन राज्यों से होकर के गुजरती है? तो इसके लिए आप एक ट्रिक याद रखेंगे, मित्र पर गमछा झाड़, मित्र पर गमछा झाड़। यहाँ पे मी से हो जाएगा मिजोरम और त्रा से हो जाएगा त्रिपुरा और यहाँ पे पा से हो जाएगा पश्चिम बंगाल और रा से हो जाएगा राजस्थान, रा से राजस्थान हो जाएगा, गा से हो जाएगा गुजरात और मा से मध्य प्रदेश, छा से हो जाएगा छत्तीसगढ़ और झार से हो जाएगा झारखंड। तो इन आठ राज्यों से होकर के कर्क रेखा गुजरती है। तो यहाँ पे जो है बताना है कौन सा भारतीय राज्य कर्क रेखा के उत्तर में स्थित है। तो मणिपुर, मिजोरम, झारखंड, त्रिपुरा। तो मिजोरम, झारखंड और त्रिपुरा ये तीनों तो कर्क रेखा पर ही स्थित हैं। मणिपुर जो है हो जाएगा ये कर्क रेखा के उत्तर में है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन राइट आंसर होगा मणिपुर। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है, कोडाई कनाल किस पर्वत श्रृंखला पर स्थित है? तो कोडाई कनाल ये जो है एक हिल स्टेशन है और ये है पालनी पर्वत श्रृंखला पर। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है, पालनी पहाड़ियों पर है कोडाई कनाल, जो कि कहाँ पे है? तमिलनाडु में। तमिलनाडु में है कोडाई कनाल हिल स्टेशन। और अगर हम बात करते हैं पालनी पहाड़ियों की, तो इसकी अगर सबसे ऊंची चोटी की बात की जाए तो इसकी सबसे ऊंची चोटी हो जाती है वेंडा राणू। वेंडा राणू जो है इसकी सबसे ऊंची चोटी हो जाती है। इसी तरह नीलगिरी की बात करते हैं, नीलगिरी पहाड़ियों की सबसे ऊंची चोटी कौन सी हो जाएगी? तो डोडा बेट्टा जो है नीलगिरी पहाड़ियों की सबसे ऊंची चोटी हो जाती है। विंध्याचल की बात करते हैं तो विंध्याचल जो पर्वत श्रृंखला है इसकी सबसे ऊंची चोटी हो जाती है सद्भावना पीक। सद्भावना पीक जिसको गुडविल पीक भी कहते हैं, तो ये जो है इसकी सबसे ऊंची चोटी हो जाती है। अरावली की बात करते हैं तो इसकी सबसे ऊंची चोटी हो जाती है गुरु शिखर। गुरु शिखर चोटी ये कहाँ पे है? राजस्थान में। तो ये जो है अरावली पर्वत श्रृंखला की सबसे ऊंची चोटी हो जाएगी।
फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है, गोदावरी नदी कहाँ से होकर के बहती है? तो अगर हम गोदावरी नदी की बात करते हैं तो गोदावरी नदी इसका जो उद्गम स्थल है, इसका उद्गम स्थल है त्र्यंबक पहाड़ी। त्र्यंबक पहाड़ी से ये जो है निकलती है। त्र्यंबक पहाड़ी जो कि नासिक में है, कहाँ पे है? नासिक महाराष्ट्र में। और दोस्तों इसको दक्षिण भारत की गंगा भी कहा जाता है लंबाई के आधार पर। दक्षिण भारत की गंगा कहते हैं। पवित्रता के आधार पर दक्षिण भारत की गंगा किसको कहते हैं? तो पवित्रता के आधार पर दक्षिण भारत की गंगा कावेरी को कहते हैं, लेकिन लंबाई के आधार पर दक्षिण भारत की गंगा है गोदावरी। इसकी लंबाई है जो है चौंसठ, चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर। चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर इसकी जो है लंबाई हो जाती है। और इसको वृद्ध गंगा के नाम से भी जानते हैं, वृद्ध गंगा भी इसको कहते हैं दोस्तों। और ये कहाँ से होकर के बहती है? तो महाराष्ट्र, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश से होकर के बहती है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, महाराष्ट्र, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश। और इसकी दो सहायक नदियाँ बहुत पूछी जाती हैं, वैन गंगा और पैन गंगा। वैन गंगा और पैन गंगा इसकी सहायक नदियाँ हैं। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है, मंडाना लोक कला शैली का संबंध किस भारतीय राज्य से है? तो मंडाना लोक कला शैली की बात करते हैं तो इसका संबंध कहाँ से है? राजस्थान से या महाराष्ट्र या पश्चिम बंगाल या आंध्र प्रदेश? तो दोस्तों मंडाना लोक कला शैली इसका संबंध है राजस्थान से। ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर होगा, राजस्थान। महाराष्ट्र की बात करते हैं तो महाराष्ट्र में जो है लोक कला शैली आप याद रखेंगे, रंगोली यहाँ पे काफ़ी प्रचलित है। पश्चिम बंगाल में जो है अल्पना याद रखेंगे, अल्पना जो है काफ़ी प्रचलित है पश्चिम बंगाल में। और आंध्र प्रदेश की बात करें तो यहाँ पे यहाँ का आप कलमकारी याद रखिएगा, कलमकारी यहाँ की लोक कला शैली है। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है, आजीवक संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो आजीवक संप्रदाय के संस्थापक यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है उपाली, आनंद, मक्खली गोसाल, गौतम। तो आजीवक संप्रदाय के संस्थापक थे मक्खली गोसाल, यहाँ पे सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, मक्खली गोसाल। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। अगला है, महाबलीपुरम का रथ मंदिर किसने बनवाया था? तो महाबलीपुरम का रथ मंदिर ये बनवाया गया था नरसिंह वर्मन के द्वारा। यहाँ पे ए ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा, नरसिंह वर्मन। ये जो है पल्लव वंश के शासक थे, तो इनके द्वारा ही बनवाया गया था महाबलीपुरम का रथ मंदिर, जो कि कहाँ पे है? तमिलनाडु में। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है, राडार की कार्य प्रणाली किस सिद्धांत पर आधारित होती है? तो राडार इसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो इसका फुल फॉर्म हो जाता है radio detection, radio detection and ranging. Radio detection and ranging जो है इसका फुल फॉर्म हो जाएगा।
और राडार की कार्यप्रणाली किस सिद्धांत पर आधारित होती है? तो ये रेडियो तरंगों के परावर्तन सिद्धांत पर आधारित होती है। तो यहाँ पे बी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा, रेडियो तरंगों का परावर्तन, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला है चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक क्या होता है? तो चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक क्या होता है? गॉस की बात करते हैं तो ये जो है हो जाता है चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक, यहाँ पे यही इसका राइट आंसर है गॉस। और इसके अलावा यहाँ पे दिया गया है वेबर, तो वेबर जो है ये चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक होता है। चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक क्या होता है? तो वेबर जो है ये चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक होता है। हर्ट्ज की बात करते हैं तो ये जो है किसका, ये फ्रीक्वेंसी यानी कि आवृत्ति का मात्रक होता है। टेस्ला जो है ये किसका मात्रक होता है? तो टेस्ला जो है चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक क्या होता है? तो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक हो जाएगा टेस्ला। तो फिलहाल यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक क्या होता है? गॉस। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है, दूध का पीएच मान कितना होता है? तो दूध का पीएच मान, दूध का पीएच मान हो जाता है 6.6। पीएच मान की बात करते हैं, पीएच वैल्यू इसका जो है आविष्कार किसने किया था? तो पीएच वैल्यू का आविष्कार किया था सोरेनसन ने। पीएच मान जो कि एक से लेकर के सात तक, एक से चौदह तक होता है, एक से चौदह तक होता है। बीच में जो है सात हो जाता है, सात जिसका भी होता है वो जो यौगिक होता है वो कैसा होता है? उदासीन होता है। सात से जितना हम कम जाएंगे एक की तरफ, तो सात से एक की तरफ जितना जाएंगे वो पदार्थ जो है अम्लीय होता जाएगा। और सात से जितना हम चौदह की तरफ जाएंगे तो सात से चौदह की तरफ बढ़ेंगे तो वो पदार्थ जो है कैसा होगा? क्षारीय हो जाएगा। तो इसी तरह जो है और कुछ पदार्थों के पीएच मान आप याद रखेंगे जो अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं, जैसे कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड HCl का पीएच मान कितना होता है? तो HCl का होता है वन। और ब्लड का पूछा जाता है तो ब्लड का, रक्त का कितना होता है? 7.4 हो जाता है रक्त का। और इसके अलावा H two S O four यानी सल्फ्यूरिक एसिड की बात करते हैं तो सल्फ्यूरिक एसिड का हो जाता है 1.2। 7 जो है आपको पता है कि जल का होता है, और इसके अलावा 7 पीएच मान जल का हो जाएगा। और इसके अलावा साधारण नमक का यानी N A C L sodium chloride, इसका भी जो है 7 होता है जो कि उदासीन होता है। और इसके अलावा आप याद रखेंगे नींबू का पूछा जाता है, नींबू का जो है पीएच मान कितना हो जाएगा? तो नींबू का पीएच मान होता है 2.3। दोस्तों अगला क्वेश्चन लेते हैं, पुष्पों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो पुष्पों का अध्ययन की बात करते हैं, एंथोलॉजी, ये हो जाता है पुष्पों का अध्ययन, यहाँ पे ए ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा एंथोलॉजी। इसके अलावा एग्रोस्टोलॉजी की बात करते हैं, ये किसका अध्ययन होता है? तो एग्रोस्टोलॉजी ये होता है घास का अध्ययन, घासों का अध्ययन हो जाता है एग्रोस्टोलॉजी। डेंड्रोलॉजी ये जो है झाड़ियों का अध्ययन हो जाता है डेंड्रोलॉजी।
और पोलिनोलॉजी ये जो है किसका होता है? तो ये पराग कणों का, पराग कणों का जो अध्ययन होता है इसको क्या कहते हैं? पोलिनोलॉजी। तो दोस्तों फिलहाल यहाँ पे राइट आंसर क्या हो गया? पुष्पों का अध्ययन क्या होता है? एंथोलॉजी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन एक लिंग संलग्न रोग है? तो यहाँ पे जो है लिंग संलग्न रोग ये जो है आनुवंशिक रोग होते हैं। और यहाँ पे कौन सा है इसमें से? कुष्ठ रोग, क्षय रोग, वर्णांधता या ल्यूकीमिया। तो वर्णांधता यानी कलर ब्लाइंडनेस ये जो है लिंग संलग्न रोग होता है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। और फिर दोस्तों इसके अलावा बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। पूछा गया है आइस हॉकी किस देश का राष्ट्रीय खेल है? तो आइस हॉकी ये कहाँ के हैं? दिया गया है स्कॉटलैंड। तो स्कॉटलैंड का राष्ट्रीय खेल हो जाता है रग्बी फुटबॉल। रग्बी फुटबॉल जो है ये हो जाता है कहाँ का? स्कॉटलैंड का। कनाडा की बात करते हैं तो यहाँ का राष्ट्रीय खेल हो जाता है आइस हॉकी। तो यही इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी कनाडा। कनाडा की राजधानी क्या है? ओटावा यहाँ की राजधानी है। यूएसए के राष्ट्रीय खेल की बात करते हैं तो यहाँ का हो जाता है बेसबॉल। बेसबॉल जो है ये यूएसए का राष्ट्रीय खेल है। और चीन का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो चीन का है टेबल टेनिस, यहाँ का हो जाता है राष्ट्रीय खेल। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करता हूँ। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और हो सके तो शेयर कर दीजिएगा। और दोस्त जो दोस्त नए हैं चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए ताकि अगला वीडियो अपलोड होते ही उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.